Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का मैं वीडियो लेकर आया हूं bscagriculture5thsemester वालों के लिए, और 5th semester वालों का ये दूसरा वीडियो होगा, क्योंकि ये दूसरा पेपर previous year paper मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, जिसका कि पेपर कोड रहेगा ए जी पाँच हज़ार दो रहेगा और पेपर कोड ये दूसरा रहेगा। पहला जो पेपर कोड है ए जी पाँच हज़ार एक, वो आप लोगों का मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है। अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो उसको लिंक आप लोगों को हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर प्लेलिस्ट बनी हुई है वहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड हो जाएगा। अगर आप लोगों को इसी प्रकार के वीडियो हमारे चैनल पर चाहिए, हम मिलते रहेंगे लगातार आप लोगों को एग्जाम तक, तो इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आपको आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन जरूर प्रोवाइड हो जाएगी। ठीक है, नोट्स और पीडीएफ पाने के लिए हमारे चैनल, हमारे Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। नहीं तो आप सर्च करके भी चैनल के नाम से ही, Stiphan Academy नाम से ही Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं पाँच एक जी पाँच हज़ार दो की, तो जो कि 5th semester का सब्जेक्ट है। और जैसा कि क्वेश्चन पेपर मैं दो हज़ार बाईस तेईस का सॉल्व करा रहा हूँ, तो इसमें आप लोगों को दो हज़ार बाईस तेईस का सॉल्विंग मिलेगी। ठीक है, ये कोर्स का नाम जो है cropimprovementkharifcrop रहेगा। ठीक है, फर्स्ट पेपर मैंने आप लोगों को अपलोड कर दिया है चैनल पर, वो आप लोगों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर वहाँ से मिल जाएगी। चलिए इसमें बात करते हैं। इसमें जो समय दिया जाता है वो दो घंटे का दिया जाता है और मैक्सिमम मार्क्स की जो बात करें वो पचास नंबर का दिया जाता है। पेपर प्रश्न पत्र जो आप लोगों का आता है वो आप लोगों का तीन खंड में आता है, आ बा और सा में आता है, और आप लोगों को बी कापी कोई उपलब्ध नहीं कराई जाती है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पहले पर जाते हैं और पहले पर बात करते हैं सेक्शन ए की। सेक्शन ए क्या होता है कि सेक्शन ए में क्या होता है कि सेक्शन ए में क्या होता है, लघुत्तरीय प्रश्न आते हैं। लघुत्तरीय प्रश्न सेक्शन ए से आते हैं, तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आते हैं। इसमें होता है कि सभी प्रश्न आप लोगों को करने अनिवार्य हैं। सभी प्रश्न जो होते हैं आप लोगों के पाँच अंक के दिए जाते हैं और सभी प्रश्न करने अनिवार्य होते हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है इसमें, पहले क्वेश्चन में ए नंबर में दिया गया है कि निम्नलिखित के बीच अंतर लिखिए। अंतर किनके और किनके बीच में लिखना है। ए नंबर आ नंबर में दिया गया उत्पत्ति केंद्र और विविधता केंद्र क्या होते हैं, इनके बारे में उत्तर लिखना है। बी नंबर में आता है प्राथमिक और द्वितीयक पुनर्स्थापन, इनके बारे में लिखना है। और सा नंबर में आता है ग्रामन एवं पुनर्स्थापन, इनके बारे में लिखना है। सा नंबर में इनके बीच में अंतर लिखना है, तब आप लोगों का ए नंबर कंप्लीट होगा, तब आप लोगों को पाँच नंबर मिलेंगे। ठीक है, अब इसके जो बच्चे इंग्लिश मीडियम भी हैं उनको देख लेते हैं। Differentiate between the following, A number में आता है कि centre of origin and centre of diversity के बारे में लिखना है। बी नंबर में बताया गया है कि प्राइमरी एंड सेकेंडरी इंट्रोडक्शन के बारे में बताया गया है। और सी नंबर में बताया गया कि डोमेस्टिकेशन एंड इंट्रोडक्शन के बारे में आप लोगों को बताया गया है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बी में। क्वेश्चन नंबर बी में पूछा गया है कि चावल में फसल सुधार के लिए उपयोग की जाने वाली विभिन्न जनन विधियों की सूची बनाइए। तो list of the various breeding method used for the cropimrovement in rice. ठीक है, इसकी लिस्ट बना के आप लोगों को लिखनी है। अगला क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर सी में आता है कि अरहर में परागण की विधियां क्या होती हैं तथा अरहर में पुष्प जैविकी का वर्णन कीजिए। इसमें बात करते हैं what is the mode of pollination in pigeon pea and describe the floral biology in pigeon pea. तो इसके बारे में आप लोगों को बताना होगा, ठीक है। पाँच नंबर के हिसाब से ये क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करने हैं। पाँच नंबर के हिसाब से आप लोग कम से कम डेढ़ से या दो पेज लिख सकते हैं, दो पेज से आप लोगों को ज़्यादा नहीं लिखना है। आगे बात करते हैं तो इसमें डी नंबर में आता है, डी नंबर में आता है कि निम्नलिखित फसलों के वैज्ञानिक नाम, उत्पत्ति और गुणसूत्र संख्या लिखनी है। तो किनके किनके लिखनी है? उर्द, ज्वार और बाजरा की वैज्ञानिक नाम, उत्पत्ति स्थान और गुणसूत्र संख्या लिखनी है। तीन है आपको हेडिंग्स डालनी है पर एक में, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं ई नंबर में। ई नंबर में क्या आता है कि मक्का में प्रजनन उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। तो discuss the breeding objectives in maize. तो ब्रीडिंग मक्का में प्रजनन उद्देश्यों का वर्णन करना है आप लोगों को। इसके बाद बात करते हैं एफ नंबर की। एफ नंबर में क्या आता है, जनन द्रव्य को परिभाषित कीजिए तथा मादक पादप प्रजनन में इसके महत्व को बताइए। तो define germplasm and state its importance in plant breeding. तो इसको आप लोगों को डिस्क्राइब करके लिखना है, ठीक है। ये सेक्शन ए आप लोगों का कंप्लीट होगा। सेक्शन ए में आप लोगों को पूरे तीस नंबर का क्वेश्चन आएगा और इसमें प्रत्येक क्वेश्चन आप लोगों का पाँच नंबर का होता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं आप लोगों को सेक्शन बी में। सेक्शन बी में क्या आता है, सेक्शन बी में आप लोगों का आता है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, मतलब लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें पूछे जाते हैं। इसमें प्रत्येक चार क्वेश्चन, चार दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप लोगों को दिए जाते हैं, जिसमें कि एक प्रश्न करना अनिवार्य होता है, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न जो होता है वो दस नंबर का होता है। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर दूसरा आता है सेक्शन बी का पहला क्वेश्चन है कि कपास के उत्पत्ति केंद्र, प्रजातियों का वितरण एवं अन्य वन्य संबंधियों के बारे में लिखिए। कपास में प्रजनन उद्देश्यों का भी वर्णन कीजिए। तो इसमें आता है कि write the centres of origin and distribution of species and wild relatives in cotton, also discuss the breeding objectives in cotton. तो ये पहला क्वेश्चन हो गया। अथवा में और क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर तीन में देखते हैं कि मक्का में फसल सुधार के लिए उपयोग की जाने वाली विभिन्न प्रजनन विधियों का वर्णन कीजिए। Discuss the various breeding methods used for the cropimropement in maize, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या आता है, अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर चार कि ज्वार का वैज्ञानिक नाम, गुणसूत्र संख्या, उद्गम केंद्र तथा वितरण के बारे में आप लोगों को लिखना है। Write the scientific name, chromosomes number and centre of origin and distribution in sorghum, ठीक है। इसके बारे में आप लोगों को लिखना है। अगला क्वेश्चन आता है इसी सेक्शन में, सेक्शन बी का ही है, पाँच नंबर क्वेश्चन कि अरहर में फसल सुधार के लिए उपयोग की जाने वाली विभिन्न प्रजनन विधियों का चर्चा कीजिए, ठीक है। तो ये चार क्वेश्चन में से कोई आप लोगों को एक चूज करना है। ऐसा ही सेम जो आप लोगों का रहने वाला है, सेम रहता है सेक्शन सी में। सेक्शन सी में क्या रहता है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो रहते हैं वो सेक्शन सी में भी इसी प्रकार के रहते हैं, लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन रहते हैं। और चार क्वेश्चन आप लोगों को दिए जाएंगे, जिनमें से क्या करना है, एक क्वेश्चन आप लोगों को चूज करना है और क्वेश्चन जो होगा वो दस अंक का होगा, ठीक है। इसमें चार क्वेश्चन कौन से कौन से हैं सेक्शन सी में, इसमें बात करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर छः, चावल में प्रयुक्त संकर बीज उत्पादन प्रौद्योगिकी का उल्लेख कीजिए। Discuss hybrid seed production technology used in rice. जो राइस में की जाती है उसका बीज उत्पादन प्रौद्योगिकी का उल्लेख करना है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अगला क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन अथवा में दिया गया है कि बाजरा में पुष्प जैविकी विपुंसीकरण तथा संकरण तकनीक पर चर्चा कीजिए, साथ ही इस फसल में प्रयोग होने वाली प्रजनन विधियों का भी उल्लेख कीजिए। ठीक है, इसमें बताया गया कि discuss the floral biology, emasculation and hybridization technique in pearl millet, also mention the breeding method used in this crop. ठीक है, तो इसमें ये सब बताया गया है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन अथवा में इसमें दिया गया है आठ नंबर, तो मक्का में संकर बीज उत्पादन तकनीक का वर्णन करना है। Discuss the hybrid seed production technology in maize. ठीक है, इसका करना है। अगला क्वेश्चन आता है और लास्ट क्वेश्चन है इस सेक्शन का और पेपर का भी लास्ट क्वेश्चन है। नौ नंबर में आता है कि मूंग में विभिन्न प्रजनन उद्देश्यों एवं विधियों का विस्तार से वर्णन करना है। तो write in detail various breeding objectives in breeding method in moong bean. ठीक है, तो ये इस प्रकार से आप लोगों को चार में से कोई एक क्वेश्चन ऐसा चूज करना है जिसमें आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जानते हो या फिर ज़्यादा से ज़्यादा उसके बारे में आप लोग लिख सकते हो। अच्छे से लिखिए तो आप लोगों को दस नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलिए इस प्रकार से आप लोगों को और जो और भी आप लोगों के जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं वो आप लोगों को लगातार मेरे चैनल पर वीडियो के माध्यम से आप लोगों को प्रोवाइड कराते जाए रहेंगे। और अगर आप लोगों को इनकी पीडीएफ प्राप्त करनी है तो हमारे Telegram चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आप लोगों को नोट्स की पीडीएफ तथा इन प्रीवियस ईयर की पेपर एग्जाम्स की पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड होती रहेगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।